हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग। आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम है this is Jody's fawn. Fawn का अर्थ है हिरण का छोटा बच्चा। ये कहानी है प्रेम की, दया की, दर्द की और खासकर जीवन यापन की, लड़के से आदमी बनने की, एक परिवार की जो सिर्फ खेती और पशुपालन से अपना जीवन यापन करता है। इस कहानी पर एक मूवी भी बन चुकी है जो the Yearling के नाम से यूट्यूब पर आपको मिल जाएगी। अमेरिका के फ्लोरिडा की लेखिका मार्जरी कीनन रोलिंस ने 1938 में एक नॉवल लिखा, एक उपन्यास लिखा जिसका नाम था the Yearling, जिस पर 1946 में एक फिल्म भी बन चुकी है। इसी उपन्यास में से, इसी नॉवल में से एक हिस्सा हमारे चैप्टर में दिया हुआ है। ये कहानी बैक्स्टर परिवार की है जो फ्लोरिडा के ग्रामीण इलाके में रहता है, गांव वाले इलाके में रहता है। अब कहानी शुरू हो गई है। और पशुपालन और कृषि से अपना पेट पालता है। इस परिवार में तीन सदस्य हैं, माँ बैक्स्टर, पा बैक्स्टर और जोडी बैक्स्टर। जोडी करीब पंद्रह वर्ष का लड़का है जो बार बार अपने माता पिता को कहता है, कहता रहता है कि अब वो बड़ा हो गया है तथा जिम्मेदारी उठाने लायक बन गया है। जब उस इलाके में कोई भालू आकर उनके पशुओं को मारकर खा जाता है तो जोडी के पिता भालू की खोज करने घर से बाहर जाते हैं ताकि भालू को मार सकें, ताकि जो घर पर पशु बच गए हैं उन पर वो भालू दोबारा से हमला ना करे और उनको ना मारे, क्योंकि इनका जीवन सिर्फ खेती और पशुओं से ही चलता है। जोडी चाहता है कि वह भी अपने पिता के साथ भालू को मारने जाए, लेकिन जोडी के माता-पिता उसे जाने नहीं देते, क्योंकि जोडी से पहले उसके छह भाई बहन थे जो बचपन में ही मर गए थे। इसीलिए जोडी के माता-पिता जोडी को खोना नहीं चाहते थे। लेकिन एक दिन जोडी ऐसे ही किसी भालू की खोज में अपने पिता के साथ चला जाता है। रास्ते में एक जगह है ठोकर लगने से जोडी के पिता गिर जाते हैं तथा उनको एक सांप काट लेता है। अब आपको पता होना चाहिए कि अमेरिका के फ्लोरिडा में लोगों को लगता है कि अगर आपको किसी सांप ने काट लिया है तो सांप के जहर को किसी हिरण के हार्ट तथा लीवर से वापस निकाला जा सकता है। ये वहाँ की मान्यता है। पा बैक्स्टर जोडी को पीछे हटने के लिए कहते हैं तथा सांप को शूट करके मार देते हैं।
जोडी अपने पिता के पास आता है और रोने लगता है। उसे लगता है कि उसके पिता मर जाएंगे। तभी जोडी के पिता को एक हिरण दिखती है। वे जोडी को उसे शूट करने के लिए बोलते हैं। रोता हुआ जोडी पहली बार किसी हिरण को शूट करता है तथा उसका हार्ट और लीवर काट कर लाता है। जब वे वापस जा रहे होते हैं तो जोडी को उस मारी हुई हिरण का छोटा बच्चा दिखाई देता है। वो वहां से चले जाते हैं। रात हो जाती है, लेकिन जोडी सो नहीं पाता है। वह अपने पिता के पास जाता है। जोडी के पिता, जिनका नाम पेनी है, पेनी बैक्स्टर, वो सो रहे होते हैं। जोडी पूछता है कि अब आपको कैसा लग रहा है? जोडी के पिता कहते हैं कि बेटा अब ठीक लग रहा है। मौत किसी और का जीवन चुराने के लिए, किसी और को मारने के लिए कहीं और चली गई है। मैं तो बाल बाल बच गया। जोडी के पिता कहते हैं कि बेटा मुझे तुम पर गर्व है कि तुमने वो किया जो जरूरी था। जोडी कहता है कि पा, क्या आपको वो हिरण और उसका छोटा बच्चा याद है? जोडी के पिता कहते हैं कि मैं उनको कभी नहीं भूल सकता। उस बेचारी हिरण ने मेरी जान बचाई है। जोडी कहता है कि पा, उस हिरण का छोटा बच्चा अभी भी वहां है। शायद वह भूखा होगा या डरा हुआ होगा। जोडी के पिता कहते हैं कि मुझे भी ऐसा ही लगता है। जोडी कहता है कि पा, क्या मैं उस हिरण के बच्चे को घर ले आऊं? जोडी के पिता कहते हैं कि तुम्हें तो पता है कि घर में खाने के लिए सिर्फ उतना ही है जितना हम तीनों के लिए ज़रूरी है, उससे ज़्यादा नहीं है। जोडी कहता है कि अब मैं बड़ा हो गया हूँ, मुझे दूध पीने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने हिस्से का दूध उस हिरण के बच्चे को पिला दूंगा। क्या मैं उसको अपने घर ले आऊं? जोडी के पिता हाँ कर देते हैं। अब जोडी अपनी माता से पूछता है कि क्या वह उस हिरण के बच्चे को घर ले आई। माँ बैक्स्टर को पता था कि घर में खाने के लिए कुछ नहीं है। वह कहती है कि अगर तुम उसे लाओगे तो अपने हिस्से का दूध उस हिरण के बच्चे को देना होगा। जोडी खुशी से मान जाता है। उसको नहीं पता था कि भविष्य में क्या होने वाला है। जब ये हिरण का छोटा बच्चा बड़ा होगा, जब उसकी भूख बढ़ जाएगी तो क्या होगा, ये जोडी को नहीं पता, क्योंकि जोडी अभी लड़का है।
अभी समझदार आदमी नहीं बना है, लेकिन वो बनना चाहता है। जोड़ी एक घुड़सवार के साथ जंगल की तरफ जाता है। वे उस जगह पर पहुँच जाते हैं जहाँ पर जोड़ी के पिता को सांप ने काटा था। अब जोड़ी घुड़सवार, जिसका नाम मिलवील था, को कहता है कि आप वापस लौट जाओ, यहाँ मैं अकेला ही उस बच्चे को ढूंढ लूँगा। मिलवील को वापस भेजने के पीछे दो कारण थे। पहला, अगर हिरण का बच्चा नहीं मिला तो जोड़ी अब बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता, निराश हो जाता। वह अपना दुख, अपनी निराशा को दिखाना नहीं चाहता था। दूसरा, अगर हिरण का बच्चा मिल जाए तो जोड़ी को बहुत ज़्यादा खुशी होगी। वह अपनी खुशी को दिखाना नहीं चाहता था। मिलवील चला गया। जोड़ी हिरण के बच्चे को ढूँढने में लग गया। जोड़ी ने देखा कि जिस हिरण को उसने मारा था उसके मरे हुए शरीर के चारों तरफ घेरा बनाकर बाज बैठे हैं तथा उसके शरीर को नोच नोच कर खा रहे हैं। जोड़ी उनकी तरफ एक डाली फेंकता है तो सारे बाज वहाँ से उड़ जाते हैं और पास के किसी पेड़ के ऊपर जाकर बैठ जाते हैं। काफ़ी देर ढूँढने के बाद जोड़ी को सफलता मिली तथा उसको हिरण का वह छोटा बच्चा दिखाई दिया जिसको वह ढूंढ रहा था। जोड़ी को देखकर हिरण का बच्चा जोड़ी की तरफ देखता है, अपनी गर्दन उठाता है। उसकी आँखों में पानी है। जोड़ी उसको उठाता है और अपने घर की तरफ चलता है। घर लाकर जोड़ी उस बच्चे को दूध पिलाता है तथा अपने पास रखता है। जहाँ जाता है वहाँ ले जाता है। हिरण का बच्चा जोड़ी के जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन जाता है। दोनों का आपस में काफ़ी प्रेम है। यहाँ तक की कहानी हमारे चैप्टर में दी हुई है। आगे की कहानी मैं आपको बताता हूँ। एक वर्ष में ही हिरण का छोटा बच्चा बड़ा हो जाता है। उसकी भूख बढ़ जाती है। जब फसल बोने का समय आता है, जोड़ी के पिता अपने छोटे से खेत में फसल बोते हैं। कुछ ही दिनों में फसल दिखने लगती है, थोड़ी थोड़ी उगने लगती है। एक दिन जोड़ी का परिवार उठा तो देखा कि खेत की सारी हरी फसल को हिरण का छोटा बच्चा खा चुका है। जोड़ी के पिता जोड़ी को कहते हैं कि अगर हमें जिंदा रहना है तो इस हिरण के बच्चे को मारना पड़ेगा।
वो जोडी को कहते हैं कि तुम इसे जंगल में ले जाओ और वहाँ पर शूट करके मार दो। जोडी रोने लगता है। वो कहता है कि क्या हम इसको बांध कर नहीं रख सकते? जोडी के पिता कहते हैं कि हिरण बांधने के लिए नहीं बने, वो बंद करके नहीं रह सकते, और अगर बांध भी देंगे तो उसको खाना तो खिलाना ही पड़ेगा, लेकिन हमारे पास इतना नहीं है कि हम इस हिरण के बच्चे को भी खिला सकें। वो जो, जोडी को उसे शूट करने के लिए बोलते हैं। जोडी शूट नहीं कर पाता है। जोडी की माता शूट करती है, हिरण को गोली लगती है, लेकिन वह मरता नहीं है। अधमरा बच्चा भागता है, जोडी उसके पीछे भागता है। एक जगह जाकर हिरण का बच्चा रुक जाता है। अब वह बैठ जाता है। बच्चे का दर्द मिटाने के लिए जोडी गोली चलाता है और बच्चे को मार देता है। इस तरह से जोडी को समझ में आता है कि समझदार बनना क्या होता है, लड़के और आदमी में क्या फ़र्क होता है। लड़का सिर्फ प्यार करना जानता है, लेकिन आदमी उस प्यार से बिछड़ने का दर्द भी समझता है। ये थी इस चैप्टर की समरी। अब हम इस चैप्टर को लाइन बाय लाइन रीड करेंगे। Jody allowed his thoughts to drift back to the fawn. Jody ने अपने विचारों को वापस जाने के लिए अलाउ किया, मतलब जोडी के जो विचार हैं वो वापस उस हिरण के छोटे बच्चे तक चले गए जिसकी मदर को उसने मारा था अपने पिता की जान बचाने के लिए। He could not keep it out of his mind. Jody अपने दिमाग से उस छोटे बच्चे को और उस हिरण को अपने दिमाग से निकाल नहीं पा रहा था। He had held it in his dreams, in his arms. वह खुली आंखों आंखों से सपने ले रहा था और सपनों के अंदर उस हिरण के छोटे बच्चे को अपने हाथों में, अपनी बाहों में पकड़ रखा था, उठा रखा था। He slipped from the table. वह जिस टेबल के ऊपर, जिस बेड के ऊपर सो रहा था, वहाँ से नीचे उतरा and went to his father's bed side, और अपने पिता के जो बिस्तर है उसके बगल में गया। पेनी, जो कि जोडी बैक्स्टर के पिता का नाम है, ले एट रेस्ट। पेनी बैक्स्टर हैं, वो आराम से सो रहे थे। His eyes were open, उनकी आंखें खुली थी एंड क्लियर और साफ थी। बट the pupil, लेकिन जो पुतलियाँ थी वर स्टिल डार्क, वो अभी भी डार्क थी एंड डायलेटेड और फैली हुई थी।
जोडी सेड, जोडी ने कहा, how are you feeling pa? पा अब आपको कैसा लग रहा है? जस्ट फाइन सन, बेटे अब ठीक लग रहा है। Old death has gone thieving elsewhere, बूढ़ी मौत चोरी करने के लिए कहीं और चली गई है। But wasn't it a close shave? A close shave का मतलब बाल बाल बचना, मैं तो बाल बाल बच गया। जोडी कहता है I agree, हाँ मैं सहमत हूँ, आप सही कह रहे हो। पेनी सेड, पा बैक्स्टर कहते हैं, I am proud of you boy, बच्चे बेटे मुझे तुम पर गर्व है। That you that the way you keep the way you kept your head and did what was needed, जिस तरह से तुमने अपने आप को काम किया, शांत रहे और वो किया जो ज़रूरी था, उसके लिए मुझे तुम पर गर्व है। Pa, yes son. Pa, do you recollect, क्या आपको याद है the doe and the fawn, वो फीमेल हिरन और उसका छोटा बच्चा, क्या वो आपको याद है? I can never forget them, मैं उनको कभी भी भूल नहीं सकता। The poor dough, बेचारी हिरण ने सेव्ड मी, उस हिरण ने मेरी जान बचाई थी। That is certain, ये तो निश्चित है कि उस हिरण ने ही मेरी जान बचाई थी। Pa, the fawn may be out there yet, जो हिरण का छोटा बच्चा है वो अब भी वहाँ होगा। It might be hungry and very scared, हो सकता है कि वो भूखा हो, उसको भूख लगी हो, या फिर वह बहुत ज़्यादा डरा हुआ हो क्योंकि वह अभी छोटा है। I suppose so, बेटे मुझे भी ऐसा ही लगता है। Pa, I am a big boy now, मैं अभी बड़ा हो गया हूँ। And don't need to drink milk, और मुझे दूध पीने की ज़रूरत नहीं है। Why don't I go and see if I can find the fawn, क्यों न मैं वहाँ वापस जाऊँ और उस फ़ोन को, उस हिरण के छोटे बच्चे को ढूँढने की कोशिश करूँ, शायद वो मुझे मिल जाए। एंड ब्रिंग it here, और फिर उसको तुम यहाँ लेके आओगे। एंड रेज it, फिर उसको हम बड़ा करेंगे। पेनी ले क्वाइट, पेनी चुपचाप लेटे रहे। स्टेयरिंग, घूरते हुए, एट the ceiling, जो छत है उसकी तरफ घूरते हुए सोते रहे। बॉय, लड़के, you have got me hemmed in, तुमने तो मुझे घेर ही लिया है। किसी को घेर लेना मतलब पूरा काबू कर लेना।
I won't take much to raise it it won't take much to raise it Pa. पा, इस हिरन के छोटे बच्चे को बड़ा करने में कुछ ज़्यादा नहीं लगेगा। It will soon start eating leaves and acorns जल्दी ही वह पत्तियों को खाने लगेगा और जो अकॉर्न्स हैं, शाह बतूत हैं, जैसे ओक ट्री के जो फ्रूट होते हैं, उसको बोलते हैं अकॉर्न्स हिंदी में नाम है शाह बलूत। तो जोडी ने कहा कि जल्दी ही यह पेड़ों की पत्तियाँ खाने लग जाएगा और साथ में जो ओक ट्री है, उसका जो फ्रूट है अकॉर्न्स मतलब शाह बलूत, वह खाने लगेगा। You are smarter than boys of your age Pa Baxter कहते हैं कि तुम अपनी उम्र के जो लड़के हैं, उनसे ज़्यादा स्मार्ट हो। We took its mother हमने इसकी मदर का जीवन ले लिया, उसकी मदर को मार दिया and it wasn't to blame और इस छोटे बच्चे को, उस छोटे बच्चे को कोई दोष नहीं दिया जा सकता। Surely it seems ungrateful to leave it to starve और ये भी श्योर है कि ये बात बहुत ही ज़्यादा बुरी है कि हम उसको भूख मरने के लिए छोड़ दें, उस छोटे बच्चे को, जिसकी मदर को हमने मार दिया है। Son I can't say no to you मैं तुमको ना नहीं कह सकता। I never thought I would live to see another day अगर वो हिरण नहीं होती तो मैं सोच भी नहीं सकता कि मैं एक दिन और जी पाता। मैं उस हिरण की वजह से ही जिंदा हूँ। Can I ride back with Mill Wheel and see if I can find it क्या मैं मिल व्हील के साथ चला जाऊँ और उसको ढूँढने की कोशिश करूँ? Tell your ma I said you can जाओ, अपनी मदर से भी परमिशन ले लो और अपनी मदर को कहना कि मैंने हाँ कर दी है। He sidled back to the table वह वापस से टेबल पर चला गया जहाँ पर वह पहले था एंड सेट डाउन और बैठ गया। His mother was pouring coffee for everyone उसने देखा कि उसकी मदर है, वो सभी के लिए कॉफ़ी है, वो सर्व कर रही है, प्यालों में डाल रही है। He said उसने कहा, Ma Pa says I can go bring back to the fawn माँ, पा ने कहा है कि मैं वापस से उस फोन के पास, उस हिरण के छोटे बच्चे के पास जा सकता हूँ। She held the coffee pot in mid air जो माँ बैक्स्टर थी वो रुक गई। What fawn कौन हिरण का छोटा बच्चा? कौन सा हिरण का छोटा बच्चा? The fawn belonging to the doe we killed doe का मतलब मादा हिरण। उस मादा हिरण का बच्चा जिसको हमने मार दिया था, उसका बच्चा। We used the doe's liver to draw out the poison and save Pa हमने उस डॉग को मार करके उसका लीवर निकाला और उसी से पा में से जहर को निकाला। शी गास्प्ड मतलब माँ बेक्स्टर ने गहरी सांस ली। वेल फॉर पिटी सेक मतलब दया करने के लिए। Pa says it would be ungrateful to leave it to starve. पा बेक्स्टर कहते हैं कि हम उसको भूखा मरने के लिए, भूख मरने के लिए नहीं छोड़ सकते। ये बहुत ही अनग्रेटफुल होगा, बहुत बुरा होगा। Doc Wilson said, doctor Wilson ने कहा, that is right, ये बिल्कुल सही है ma'am. Nothing in the world comes quite free, इस दुनिया में कोई भी चीज़ फ्री में नहीं आती। हमने इसकी मदर की जान ली है तो हमें भी इसको खाने के लिए, इस छोटे बच्चे को खाने के लिए कुछ ना कुछ देना ही पड़ेगा। <clears throat> The boy is right, ये लड़का बिल्कुल सही है। And his dad is right, और इसके पिता हैं वो भी सही हैं। मिलविल सेड, मिलविल ने कहा, he can ride back with me, उसने कहा कि वह मेरे साथ वापस राइड करके जा सकता है घोड़े पर। I will help him find it, और मैं जोडी की हेल्प कर दूंगा। She sat down the pot, उसने पॉट को रख दिया, हेल्पलेसली, असहाय भाव से। उसको पता था कि भविष्य में क्या होने वाला है। Well if you will give it your milk, we have got nothing else to feed it. Feed का मतलब खिलाना। माँ बेक्स्टर कहती है कि हमारे पास उसको खिलाने के लिए कुछ नहीं है, अगर तुम अपने हिस्से का दूध उसको दे दोगे सिर्फ तभी तुम उसको ला सकते हो। Millwheel said, come on boy, we have got to riding, we have to get riding. Millwheel है वो बच्चे को कहता है कि आ जाओ, हमें फिर से राइडिंग करके उस जगह जाना पड़ेगा। माँ बैक्स्टर आस्क्ड एंक्शियसली, माँ बैक्स्टर ने चिंतित होते हुए पूछा, you will not be gone long, क्या तुम ज़्यादा दूर तो नहीं जाओगे? Jody said, I will be back before dinner for sure, मैं डिनर से पहले पक्का वापस आ जाऊंगा। मिलव्हील माउंटेड, माउंटेड का मतलब चढ़ना, his horse, Millwheel अपने हॉर्स के ऊपर चढ़ा, एंड पुल्ड और खींचा जोड़ी अप बिहाइंड हिम, और जोड़ी को ऊपर खींचा और अपने पीछे बिठाया। He said to Millwheel, Jody ने मिलव्हील को कहा, do you think the fawn is still there, क्या तुम्हें लगता है कि वो फ़ोन अभी भी वहाँ होगा? Will you help me find him, क्या तुम मेरी मदद करोगे इसको ढूंढने में?
We will find him if he is alive. How you know it is a he? Millville कहता है कि अगर वह जिंदा है तो हम उसको ढूंढ लेंगे, लेकिन तुम ये बताओ कि तुम्हें पत, कैसे पता कि वो एक ही है, मतलब एक नर है, वो एक मादा भी तो हो सकती है। The spots, जो निशान, were all in the line, जो हिरन का बच्चा था उसके ऊपर जो स्पॉट्स थे, जो निशान थे, वो एकदम से लाइन में थे। ऑन ए डो फॉन, एक जो मादा हिरण है उसके ऊपर पा सेज, पापा के अनुसार पापा कहते हैं, the spots are every which way, कि वो एवरी which वे का मतलब अलग अलग दिशाओं में होते हैं, वो एक लाइन में नहीं होते। लेकिन ये जो बच्चा था उसमें जो स्पॉट्स थे, जो निशान थे, वो एक ही लाइन में थे। इसका मतलब वो मादा नहीं थी, और मादा नहीं थी तो क्या था, नर था वो। Jody gave himself over to thoughts of the fawn. Jody अब फिर से फ़ोन के बारे में सोचने लग गया। They passed the abandoned clearing, जो छोड़ी हुई साफ जगह थी उसको उन्होंने पार कर लिया था। He said, जोडी ने कहा, कट टू the north, अब आप नॉर्थ की तरफ घोड़े को मोड़ लो, कट कर लो मतलब मोड़ लो। Millville, it was up there, ये यहाँ था, that Pa got bitten by the snake and killed the doe and I saw the fawn. ये वही जगह है जहाँ पर पिता को स्नेक ने, सांप ने काटा था और मैंने डो को, मादा हिरण को मारा था और मैंने वहाँ पर उस हिरण के छोटे बच्चे को देखा था। Suddenly Jody was unwilling to have Millville with him. अचानक से जोडी नहीं चाहता था कि मिलविल उसके साथ रहे। If the fawn was dead, अगर फ़ोन मर चुका है, और could not be found, और अगर उसको नहीं मिलता है, he could not have his disappointment seen, तो वह अपनी डिसअपॉइंटमेंट को, अपनी निराशा को, अपने दुख को दिखाना नहीं चाहता है। And if the fawn was there, अगर हिरण का छोटा बच्चा वहाँ है, the meeting would be so lovely, तो उनका जो मिलन होगा वो इतना ज़्यादा लवली होगा, एंड सो सीक्रेट, और इतना गोपनीय होगा, that he could not endure, endure का मतलब सहन करना, टू शेयर it, तो जोडी उस चीज़ को शेयर नहीं करना चाहता है, शेयर करना, सहन भी नहीं करना चाहता है। He said, जोडी ने कहा, it is not far now, अब ज़्यादा दूर नहीं है, बट the scrubs, scrub का मतलब झाड़ियाँ, is very thick, यहाँ पर जो झाड़ियाँ हैं वो काफ़ी मोटी मोटी हैं, फैली हुई हैं। फॉर ए हॉर्स, एक घोड़े के लिए, इसका मतलब घोड़ा आगे जाएगा नहीं। I can make it on foot, मैं अभी पैदल चल के भी जा सकता हूँ। But I am afraid to leave you boy, मिलविल कहता है कि लेकिन मैं तुमको अकेले नहीं छोड़ सकता। सपोज क्या हो, you got lost, तुम खो जाओ, और या फिर got bitten by the snake too, और तुमको भी जो सांप है वो काट ले। I will take care, मैं ध्यान रखूंगा। It might take me long time to find the fawn if he is wandered, अगर वह यहाँ कहीं चला गया है तो मुझे उसको ढूंढने में काफ़ी टाइम लगेगा। Leave me off right here, मुझे आप सिर्फ यहीं छोड़ दो और चले जाओ। All right but you take it easy now, लेकिन तुम अब आराम से चलना। You know north here and east, तुम जानते हो कि नॉर्थ इस तरफ है और ईस्ट इस तरफ है। There and there that tall pine makes a bearing. Bearing का मतलब होता है एक कंपास की तरह से का-, काम करना। मेक अ बेयरिंग का मतलब किसी कंपास की तरह से काम करना। तो वो कहता है कि ये जो पाइन ट्री है वो एक कंपास की तरह से काम करता है। इस तरफ नॉर्थ है, इस तरफ वेस्ट है, इस तरफ ईस्ट है, इस तरफ वेस्ट है। नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है और वेस्ट है। सो लॉन्ग, सो लॉन्ग का मतलब बाय बाय, चलता हूँ। So long Millville, I am obliged, मैं बहुत ही आभारी हूँ, ओब्लाइज्ड हूँ कि तुमने, तुम मुझे यहाँ तक लाए। यहाँ पर एक वर्ड आया सो लॉन्ग, सो लॉन्ग का मतलब बाय बाय, चलता हूँ। He waited for the sound of the hooves to end. Hooves का मतलब होता है खुर। जो हॉर्स के जो खुर हैं उनकी आवाज़ जब आना बंद हो गई तब तक जोड़ी ने वेट किया, उसने कुछ नहीं किया। Only his then cut to the right, फिर वह राइट की तरफ मुड़ गया। The scrub was still, जो झाड़ियाँ थी वो एक जगह थी, हिल नहीं रही थी, हवा नहीं चल रही थी। Only his own crackling of twigs sounded, उसी की पैरों के नीचे जो टहनियाँ आ रही थी, वो जो क्रैकल हो रही थी, उनके चटकने की आवाज़ आ रही थी। अक्रॉस the silence, उस चारों तरफ जो साइलेंस फैली हुई थी उसमें उसी की आवाज़, उसी के पैरों की आवाज़ आ रही थी। ही वंडर्ड, वह सोचने लग गया, फॉर एन इंस्टेंट, एक क्षण के लिए वह सोचने लगा, if he had mistaken his direction, कि कहीं उसने गलत दिशा में तो वह नहीं बढ़ने लग गया है, वह उसने सोचा। वंडर का मतलब सोचना। Then a buzzard रोज, फिर एक बाज उठा, इन फ्रंट ऑफ हिम, उसके सामने, एंड फ्लैप्ड, और फड़फड़ाया, इनटू the air, और हवा में फड़फड़ाया। He came into the clearing under the oaks, जो ओक के पेड़ हैं उनके नीचे साफ जगह पर जोड़ी आया।
Buzzards sat in the in a circle around the carcass of the doe. जो मादा हिरण थी उसका जो कार्कस था, उसकी जो डेड बॉडी थी, उसके चारों तरफ घेरा बनाकर बाज बैठे थे। They turn their heads on their long scrawny, scrawny का मतलब पतली, नेक्स जो गर्दन है, एंड हिस्ड एट हिम। सभी जो बाज थे उन्होंने अपनी पतली गर्दन को घुमाया और जोडी की तरफ देखा और उसकी तरफ हिस किया, मतलब इस तरीके से साउंड की। He threw his bow, bow का मतलब डाली, एट देम, उसके पास एक डाली थी, वह उसने उनकी तरफ फेंकी। And they flew into the adjacent tree, और वो पास के ही किसी पेड़ के ऊपर उड़ गए। The sand showed large cat prints, वहाँ पर जो रेत थी उसमें दिखाई दे रहा था कि जो बड़ी कैट्स हैं, मतलब जो टाइगर्स हैं, उनके जो पैरों के निशान हैं वो दिखाई पड़ रहे थे। But the big cats killed fresh, लेकिन जो टाइगर्स हैं वो फ्रेश जानवर को मारते हैं, मरे हुए जानवर को नहीं खाते हैं। And they had left the doe, इसीलिए उन्होंने उस मरी हुई हिरन को छोड़ दिया to the carrion birds. Carrion का मतलब मांस खाने वाले जो पक्षी हैं, मतलब जो बाज हैं, उनके लिए उस डो को छोड़ दिया और वहाँ से चले गए। ही पार्टेड द ग्रास, उसने घास को अलग अलग किया, at the place where he had seen the fawn, जहाँ पर उसने उस हिरन के छोटे बच्चे को देखा था। It did not seem possible, ऐसा संभव नहीं लग रहा था, that it was only yesterday, कि ये कल की ही बात है, कल बीती हुई कल की ही बात है। The fawn was not there, हिरन का छोटा बच्चा वहाँ नहीं था। ही सर्कल्ड द क्लियरिंग, जो साफ जगह थी उसका एक चक्कर काटा। There was no sound, no sign, वहाँ पर कोई आवाज़ नहीं थी, कोई निशान नहीं था। The buzzards clacked their wings, clacked का मतलब फड़फड़ाना। जो बाज हैं उन्होंने अपने जो पंख हैं उनको फड़फड़ाया। इम्पेशेंट, वो अधीर हो चुके हैं, to return to their business, वो वापस से उस डेड बॉडी को खाने के लिए इम्पेशेंट हो गए हैं, अधीर हो गए हैं, बेचैन हो गए हैं। He returned to the spot where the fawn had emerged and dropped on all fours. जोडी फिर से उसी जगह पर आ गया जहां पर उसने उस फ़ोन को देखा था, जहां से फ़ोन निकला था। इमर्ज का मतलब जहां से निकलना। एंड ड्रॉप्ड और गिर, गिर गया ऑन फोर्स, फोर्स का मतलब दोनों हाथ और दोनों पैर, दोनों हाथ और दोनों पैर चारों के ऊपर गिर गया और स्टडिंग और स्टडी करने लग गया the sand और मिट्टी को ध्यान से देखने लग गया for the small hoof prints की वहाँ पर छोटे छोटे खुर के निशान तो नहीं है। The night's rain, अब रात को बारिश हुई थी। The night's rain had washed away all the tracks, मतलब निशान, जो भी निशान थे वो रात की बारिश ने साफ कर दिए थे, except those of cat and buzzards, सिवाय जो कैट के निशान हैं और बाज के निशान हैं उनके अलावा सारे निशान हैं वो साफ हो चुके थे। Movement directly in front of him startled him. Startled का मतलब डरा देना। अब उसके सामने अचानक से एक मूवमेंट हुआ और उसकी वजह से वो डर गया। So that he tumbled backward, इतना ज़्यादा वह डर गया कि वह पीछे की तरफ गिर गया। The fawn lifted its face to his, हिरण के छोटे बच्चे ने अपना चेहरा जोड़ी की तरफ उठाया। It turned its head with a wide wondering motion and shook him through with the stare, stare का मतलब घूरना, of its liquid eyes. उसने हिरण के छोटे बच्चे ने अपना सिर घुमाया, उसकी आंखों में नमी थी और उसने जोड़ी को घूरा। It was quivering, वह कांप रहा था, हिरण का छोटा बच्चा कांप रहा था। It made no effort to rise or run, हिरण के छोटे बच्चे ने उठने का या फिर भागने का प्रयास नहीं किया। Jody could not trust himself to move, Jody को विश्वास ही नहीं हुआ, वह एक जगह ठहर गया, उससे हिला नहीं गया। ही विस्पर्ड, जोड़ी ने धीरे से बोला, it's me, ये मैं हूँ। उसने हिरन के छोटे बच्चे को कहा कि मैं हूँ। The fawn lifted its nose, scenting him. Fawn ने, हिरण के छोटे बच्चे ने अपने नोज को उठाया और उसको सूंघा, जोड़ी को सूंघा। He reached out one hand and laid it on the soft neck. Jody ने अपना एक हाथ बढ़ाया और उसको उसकी सॉफ्ट गर्दन के ऊपर रखा। The touch made him delirious. उस टच ने उसको खुशी से पागल कर दिया, बावला कर दिया। डिलीरियस का मतलब खुशी से पागल हो जाना, बावला हो जाना। He moved forward on all fours. वह दोनों हाथ और दोनों पैरों के बल धीरे धीरे उस हिरण के छोटे बच्चे की तरफ बढ़ा। Until he was close behind it.
जब तक कि वह एकदम से उसके पीछे नहीं चला गया। He put his arms around its body. जोड़ी ने अपने हाथों को उसके चारों तरफ रखा। ए लाइट कन्वल्जन, कन्वल्शन का मतलब कंपन, passed over it but it did not stir. थोड़ा सा कंपन उस हिरण के बच्चे के शरीर के ऊपर हुआ, लेकिन वह स्टिर नहीं हुआ, वह भड़का नहीं, वह भागा नहीं। He stroked its sides as gently as though the fawn were a china deer. China deer का मतलब चाइना की मिट्टी का बना हुआ हिरण, जैसे कि चाइना मिट्टी के बने हुए चाय के कप होते हैं जो टूट जाते हैं। जोडी ने उस हिरण के बच्चे को धीरे धीरे स्ट्रोक किया, थपथपाया, इतना धीरे जैसे कि वो किसी चाइना मिट्टी का बना हुआ हो और वो टूट जाएगा। And he might break its, और हो सकता है कि अगर वह ज़्यादा उसको थपथपाए तो वह टूट जाए। Its skin was very soft, it was sleek. Sleek का मतलब चिकनी। जो हिरण का छोटा बच्चा था उसकी जो स्किन थी वो काफ़ी चिकनी थी, एंड क्लीन, साफ थी, and had a sweet scent of grass, और घास की मीठी मीठी सुगंध उसके अंदर से आ रही थी। He rose slowly and lifted the fawn from the ground. जोड़ी धीरे से उठा और हिरण के छोटे बच्चे को उठाया। इट्स लेग, लेग्स हंग, उसके हिरण के छोटे बच्चे के जो पैर थे वो लटक रहे थे, लिम्पली, ढीले ढाले ढंग से, जैसे कि उनमें कोई जान ही नहीं है। दे वर सरप्राइजिंगली लॉन्ग, जो हिरण के छोटे बच्चे के जो पैर थे वो काफ़ी लंबे थे। And he had to hoist, hoist का मतलब ऊपर उठाना, the fawn as high as possible under his arm, और उसने उतना ज़्यादा उस हिरण के बच्चे को उठा लिया जितना वह उठा सकता था, ताकि उसके पैर हैं वो ज़मीन को टच ना करें। He was afraid that it might kick and bleat at sight and smell of its mother. जब जोडी उसको ले जाने लगा तो जोडी को लगा कि अगर इस छोटे बच्चे ने अपने मरी हुई मदर को देख लिया तो वह किक कर सकता है, लात मार सकता है या फिर ब्लीट कर सकता है। मीमियाना, ब्लीट का मतलब मीमियाना, या फिर वह मिमिया सकता है।
ही स्कर्टेड, स्कर्टेड का मतलब अवॉइड करना, द क्लियरिंग, उसने जो साफ जगह को अवॉइड किया वहाँ से वह नहीं गया। And pushed his way into the thicket, thicket का मतलब झाड़ियाँ, और झाड़ियों से होता हुआ उस बच्चे को मेन रास्ते पर लाया ताकि वह अपनी मदर, मरी हुई मदर की जो बॉडी है, जो कारकस है, जो सब है, उसको ना देख सके। It was difficult to fight through with his burden, burden का मतलब भार, जो जोडी के हाथों में जो भार था उसके साथ बहुत ही मुश्किल था कि वह उन झाड़ियों में से निकल सके। The fawn's legs caught in the bushes and he could not lift his own with freedom. जो फोन था उसके जो पैर थे वो नीचे लटक रहे थे और झाड़ियों के अंदर फंस रहे थे और वह अपने खुद के पैरों को आज़ादी से उठा नहीं पा रहा था। He tried to shield its face from prickling vines. जो चुभने वाले जो कांटे हैं, जो वाइन्स हैं, जो बेल हैं, उनसे बचाने के लिए जोडी ने उस हिरन के छोटे बच्चे के जो फेस है उसको ढक लिया। इट्स हेड बोबल्ड, बोबल्ड का मतलब ऊपर नीचे होना, विद द स्ट्राइड, स्ट्राइड का मतलब लंबे लंबे कदम। जब जोडी लंबे लंबे कदमों से आगे चल रहा था तो उसका सिर ऊपर नीचे हो रहा था। His heart thumped with the marvel of its acceptance of him. Jody का हार्ट है वो धक धक कर रहा था और वह उस मार्वल से, उस चमत्कार से कि इस हिरण के बच्चे ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है, स्वीकार कर लिया है, इस वजह से जोडी का जो हार्ट है वह धक धक कर रहा था, थम्प कर रहा था। He reached the trail, trail का मतलब कच्चा रास्ता, and walked as fast as he could until he came to the intersection, मतलब चौराहा, विद द रोड होम। अब जोडी कच्चे रास्ते पर पहुँच गया और बहुत तेज चला ताकि वह उस चौराहे पर पहुँच जाए जहाँ, जहाँ पर वो रोड है जो रोड उसके घर जाती है। He stopped to rest, Jody आराम करने के लिए रुक गया। And set the fawn down on its dangling legs, और डॉन, डॉन को और फोन को नीचे छोड़ दिया उसके जो लटकते पैरों के ऊपर। It wavered on them, जो हिरण का छोटा बच्चा था वह अपने पैरों के ऊपर लड़खड़ाया। वेव, वेवर का मतलब लड़खड़ाना। It looked at him and bleated.
उस हिरण के बच्चे ने जोड़ी की तरफ देखा और मिमियाया। He said enchanted. जोड़ी ने इंचेंट होकर, मंत्रमुग्ध होकर, मोहित होकर कहा, I will carry you after I get my breath. एक बार मैं सांस ले लूं फिर मैं तुमको उठा लूंगा। He remembered his father saying that a fawn would follow if it had first been carried. जोडी को याद आता है कि उसके पिता ने कहा था कि अगर आप किसी हिरण के छोटे बच्चे को थोड़ी दूर कैरी कर लो तो जब आप उसको नीचे उतारोगे तो वो भी आपको फॉलो करेगा, आपका पीछा करेगा। He started away slowly. जोडी ने धीरे धीरे चलना शुरू किया। उसने सोचा कि मैंने उस फ़ोन को काफ़ी देर तक कैरी किया है तो हो सकता है कि वो मेरे पीछे आए। The fawn stared after him. जो हिरण का छोटा बच्चा था उसने जोडी की तरफ घूरना शुरू किया। He came back to it. Jody वापस हिरण के बच्चे के पास आया एंड स्ट्रोक्ड it, उसको थपथपाया एंड वॉक्ड अवे अगेन, और फिर से चलने लगा। It took a few wobbling steps towards him and cried piteously. जो हिरण का छोटा बच्चा था वह लड़खड़ा लड़खड़ाते हुए एक दो कदम उसने आगे बढ़ाए, लेकिन फिर से वह बहुत ही दयनीय तरीके से रोने लग गया, मिमियाने लग गया। It was willing to follow him. वह हिरण का छोटा बच्चा उस जोड़ी को फॉलो तो करना चाहता था। It belonged to him. अब वह हिरण का बच्चा जोड़ी का हो चुका था। It was his own. वह उस खुद का हो चुका था। He was light headed with joy. अब वह नशे में खुश हो गया था Jody. He wanted to fondle it. Jody उसको सहलाना चाहता था। To run to run and romp with it. उसके साथ भागने के लिए, रोम्प करने के लिए, उछल कूद करने के लिए। टू कॉल टू it, उसको पुकारने के लिए। To come him to come to him, ताकि वह उसके पास आ सके। He dared not alarm it. और वह उसको डराना नहीं चाहता था। जोडी उस हिरण के बच्चे को डराना नहीं चाहता था। He picked it up and carried it in front of him over his two arms. उसने फिर से उस हिरण के बच्चे को उठाया और थोड़ी देर के लिए कैरी किया। It seemed to him that he walked without effort. अब जोडी को लग रहा था कि अब वह आराम से चल रहा है। His arms began to ache. उसकी बाहें दर्द करने लगी। And he was forced to stop again.
जोडी को फिर से रुकना पड़ा। When he walked on, फिर से जब वह चला, the fawn followed him at once. उस फ़ोन ने उसको फॉलो करना शुरू कर दिया। He allowed it to walk a little distance. Jody ने थोड़ी देर उस हिरण के छोटे बच्चे को चलने दिया। Then picked it up again, और लेकिन फिर से उठा लिया। The distance home was nothing. अब घर से ज़्यादा दूरी नहीं थी, घर आ गया था। He could have walked all day and into the night carrying it and watching it follow. Jody इतना ज़्यादा खुश था कि वह पूरे दिन पूरी रात उसको अपने साथ लेकर के चल सकता था और उसको देख सकता था कि वह उसके पीछे पीछे आ रहा है। He was wet with sweat. Jody पसीने से गीला हो चुका था। बट ए लाइट ब्रीज, लेकिन जो ठंडी हवा है, blew through the June morning, जो जून महीने की, गर्म महीने की जो मॉर्निंग है उसके अंदर ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। कूलिंग हिम, जो उसको ठंडा कर रही थी। The sky was as clear as spring water. Spring water की तरह से पानी एकदम से साफ था। In the blue china cup, जैसे कि ब्लू चाइना कप के अंदर हम जब पानी डालते हैं वो जितना साफ होता है उतना ही साफ स्काई था। He came to the clearing, अब साफ जगह आ गई थी। It was fresh and green after the night's rain. सब कुछ साफ था, ग्रीन था, रात में बारिश हुई थी उसकी वजह से। ही फम्बल्ड, उसने टटोला, जोड़ी ने टटोला, विद the latch, जो कुंडी लगी थी घर की उसको टटोला, and was finally obliged, finally उसको मजबूर होना पड़ा, to set down the fawn, उस फ़ोन को रखने के लिए, टू मैनेज it, उसको ठीक करने के लिए। घर आ गया। घर की कुंडी खोलने के लिए जोडी ने उस हिरण के बच्चे को गोद में लेकर के वह कुंडी खोलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन काफ़ी प्रयास करने के बाद भी जब जो लैच है वो नहीं खुली तो वह ओब्लाइज हो गया, मजबूर हो गया उस हिरण के छोटे बच्चे को सेट डाउन करने के लिए, नीचे रखने के लिए, ताकि वह कुंडी को खोल सके। Then he had an idea, उसके बाद में फिर उसके एक आइडिया आया। He would walk into the house, into Penny's bedroom with a fawn walking behind him. उसने सोचा कि क्यों न मैं अपने पिता के रूम में जाऊं और ये जो हिरण का छोटा बच्चा वो मेरे पीछे पीछे अपने आप ही आए तो पिताजी कितने खुश होंगे। But the at the steps the fawn balked, balked का मतलब रुक जाना, लेकिन जो स्टेप्स थी, जो सीढ़ियाँ थी, वहाँ पर हिरण का बच्चा रुक गया। And refused to climb them, और वह चढ़ नहीं पाया। He picked it up and went to his father Penny. He picked it up, उसने उस हिरण के छोटे बच्चे को उठाया, and went to his father, और अपने पिता के पास गया।
Penny lay with closed eyes. Penny है वो आँखें बंद करके सो रहा था। जोडी कॉल्ड, जोडी ने कहा, पा लुक, पिताजी देखो। Penny turned his head, Penny ने अपना सिर घुमाया। Jody stood beside him, Jody उनकी बगल में खड़ा था। The fawn clutched hard against him, और जोडी ने उस हिरण के छोटे बच्चे को क्लच कर रखा था, जकड़ा हुआ था, पकड़ा हुआ था। It seemed to Penny that the boy's eyes were as bright as the fawn's. Penny को लगा कि जोडी की भी आँखें उतनी ही चमक रही हैं जितनी कि फ़ोन की, क्योंकि फ़ोन भी उतना ही खुश है जितना कि जोडी खुश है। He said, I am glad you found him. Jody ने, जोडी के पिता ने कहा कि मुझे खुशी है कि तुमने उस हिरण के बच्चे को खोज लिया है। Jody then went to the kitchen. Jody फिर रसोई में गया। The fawn wobbled, fawn लड़खड़ाते हुए उसके पीछे गया। आफ्टर हिम ए पैन, एक, एक pan of morning's milk stood in the kitchen. वहाँ पर एक बर्तन था जिसमें सुबह का दूध रखा हुआ था। सेफ, जो कि किचन शेफ का मतलब किसी किचन की अलमारी के अंदर रखा हुआ था। यहाँ पर शेफ का मतलब एक अलमारी है। The cream had risen on it, उसके ऊपर क्रीम दिख रही है। He skimmed the cream into a jug. Jody ने उस क्रीम को, उन झागों को स्किम कर लिया, अलग कर लिया एक जग के अंदर। He poured milk into a small gourd, एक कद्दू के अंदर, गोर्ड के अंदर थोड़ा सा मिल्क जोडी ने डाला। He helped it out to the fawn, और he held it out to the fawn, और जोडी ने इस गोर्ड को, इस कद्दू को उस हिरण के बच्चे के सामने रखा ताकि हिरण का बच्चा उसको पी सके। It butted, but का मतलब अगर मगर करना, ऐतराज करना। It butted it suddenly, हिरण के बच्चे ने मना कर दिया कि वह दूध नहीं पिएगा। स्मेलिंग द मिल्क, उस मिल्क की स्मेल को सूंघ करके उस बच्चे ने मना कर दिया। He saved it precariously from spilling over the floor, और जोडी ने मुश्किल से, प्रीकेरियसली मतलब खतरनाक ढंग से उस मिल्क को बचाया, वरना तो वह फ्लोर पे स्पिल हो जाता, छलक जाता, गिर जाता। It could make nothing of the milk in the gourd.
और फिर उसका मिल्क का कुछ नहीं हो पाता। He dipped his fingers in the milk and thrust them into the fawn's soft wet mouth. जोड़ी ने अपनी अंगुलियाँ उस मिल्क के अंदर डाली, उनको भिगोया और फिर अंगुलियों को उस हिरन के छोटे बच्चे के मुँह में डाल दिया, थ्रस्ट कर दिया। It sucked greedily. अब उस हिरण के बच्चे को भूख तो लगी थी, उसने ग्रीडीली लालच से उसको चूस लिया। When he withdrew them, जब जोड़ी ने अपनी अंगुलियों को बाहर निकाला, इट ब्लीटेड, तो फ्रेंटिकली पागलपन से वह मिमियाया, एंड बटेड हिम, और ऐतराज़ किया कि तुम अंगुलियों को बाहर मत निकालो। He dipped the fingers again and as the fawn sucked he lowered them slowly into the milk. धीरे धीरे जोड़ी अपने अंगुलियों को भिगोता गया और अपनी अंगुलियों से पिलाता गया और धीरे धीरे अपने हाथों को नीचे करता गया और दूध के पास ले आया। अब दूध के पास उसका हिरन के बच्चे का मुंह आ गया है। The fawn blew and उस हिरन के बच्चे ने फूंक मारी, एंड सक्ड और चूसा, एंड स्नोर्टेड और सूंघा। It stamp stamped its small hoofs impatiently, और वह अपने खुरों को, अपने पैरों को इम्पेशेंटली पटकने लग गया, स्टैम्प करने लग गया। As long as he held his fingers below the level of the milk, the fawn was content. Content का मतलब संतुष्ट। जब तक कि जोडी ने अपने हाथों को उस मिल्क के नीचे रख रखा था, तब तक हिरण का छोटा बच्चा संतुष्ट था। It closed its eyes dreamingly. हिरण के छोटे बच्चे ने अपने आँखों को बंद कर लिया, जैसे कि वो कोई सपना देख रहा हो। It was ecstatic, ये एक परम आनंद था, to feel its tongue against its head. Jody के लिए ये बहुत बड़ा आनंद था जब वह उसकी जीभ को फील कर रहा था। It's small tell, इसकी छोटी सी पूंछ, फ्लिक, वो हिल रही थी, बैक एंड नॉर्थ, आगे और पीछे फ्लिक हो रही थी, हिल रही थी। The last of the milk vanished, अब सारा का सारा दूध है वो गायब हो गया, वेनिश हो गया। इन ए स्विरल, स्विरल का मतलब घुमाव, स्वरल, और फोम एंड ग्रगलिंग, और घुमाव और गड़गड़ाहट के साथ सारा दूध गायब हो गया। इस तरह से दूध सारा का सारा उस हिरण के छोटे बच्चे ने पी लिया। तो ये था हमारा chapter this is Jody's fawn. बच्चों, मुझे लगता है कि बहुत ही बढ़िया चैप्टर था, आपको समझ में आया होगा, आपको अच्छा लगा होगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.